तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद ये बिल्कुल भी नहीं है कि इन दोनों ही फिल्मों में से किसी भी फिल्म को कम में आंकना, बल्कि Bhul Bhulaiya 3 फिल्म के ट्रेलर ने एक दिन में ऐसा कारनामा कर ही दिया है कि मुझे इस पे वीडियो बनाना पड़ा। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाला हूं, तो वीडियो पे शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि Singham Again फिल्म के ट्रेलर को रिलीज हुए आज पूरे तीन दिन हो चुके हैं और इस फिल्म के ट्रेलर पे अभी तक टोटल तीन करोड़ सतहत्तर लाख बावन हजार सात सौ पैंतालीस व्यूज आ चुके हैं। तो इस फिल्म के ट्रेलर को आठ लाख अस्सी हजार लोग लाइक भी कर चुके हैं, तो ही अठहत्तर हजार लोग इस फिल्म के ट्रेलर पे कमेंट भी कर चुके हैं। पर दोस्तों कार्तिक आर्यन सर की Bhul Bhulaiya 3 फिल्म के ट्रेलर को रिलीज हुए अभी सिर्फ एक ही दिन हुए हैं और इस फिल्म के ट्रेलर पे अभी तक टोटल चार करोड़ साठ लाख संतानवे हजार सात सौ अड़सठ व्यूज आ चुके हैं और इस फिल्म के ट्रेलर पे सात लाख अस्सी हजार लाइक्स आ चुके हैं, तो ही इकतालीस हजार लोग इस ट्रेलर पे कमेंट भी कर चुके हैं। पर दोस्तों आप लोग ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिएगा कि Singham Again फिल्म अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पे Bhul Bhulaiya 3 फिल्म से कम कमाई करेगी, बल्कि दोस्तों मैं जो इन दोनों ही फिल्मों के पहले दिन की बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन बताने जा रहा हूं, तो हो सके तो आप लोग इस वीडियो को सेव कर लीजिए ताकि आप लोग दीपावली के दिन देख लीजिएगा कि मेरा इन दोनों फिल्मों का बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन कहां तक सही हो रहा है। तो दोस्तों आपको बता दें कि जिस तरह से इन दोनों ही फिल्मों को देखने के लिए दर्शकों में क्रेज बना हुआ है, इस हिसाब से Bhul Bhulaiya 3 फिल्म अपने पहले दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से 30 से 35 करोड़ रुपए की शानदार कमाई करने वाली है। तो ही अजय देवगन सर की Singham Again फिल्म अपने पहले दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से 40 से 45 करोड़ रुपए की धमाकेदार कमाई करने वाली है। पर दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि ये दोनों ही फिल्में अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस से कितने करोड़ रुपए कमाएगी? आप लोग भी अपना राय कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा और ऐसा ही अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।